Hello everyone, welcome back to this channel. आज आया हूँ मैं business studies के SAMPLE PAPER को लेकर। जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो पे अकाउंटेंसी का SAMPLE PAPER प्रोवाइड करवाया था, आज मैं business studies का SAMPLE PAPER लेके आया हूँ। ये business studies का पहला SAMPLE PAPER है, तो देखते हैं इसमें क्या-क्या क्वेश्चंस अवेलेबल हैं। जैसे कि ये एज इट इज़ CBSE के क्वेश्चन पैटर्न के जैस-, जैसा बनाया गया है, तो आप लोग भी ठीक जैसे टाइम लिखा हुआ है थ्री आवर्स, ठीक है, एटी मार्क्स का क्वेश्चन, तो आप लोग भी टाइमर लगा के ये इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करोगे। इस क्वेश्चन को एज ए मॉक टेस्ट तुम्हें डील करना है और ठीक जैसे तुम एग्ज़ाम हॉल में बैठ के एग्ज़ाम देते हो वैसे ही इस क्वेश्चन को भी एग्ज़ाम के, अ, एग्ज़ाम के जैसा ट्रीट करना है, राइट। ये पूरा क्वेश्चन, अ, मैं स्क्रॉल डाउन करके दिखा रहा हूँ, आप लोग वीडियो को पॉज कर करके भी, अ, क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो, या फिर स्क्रीनशॉट चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, क्वेश्चन को नोट डाउन भी कर सकते हो, और जिस भी स्टूडेंट को जैसे अच्छा लगे। लेकिन, अ, मेरा मानना तो यही रहेगा कि वीडियो को पॉज कर करके क्वेश्चन अटेम्प्ट करके ख़त्म कर दो, क्योंकि स्क्रीन लिखने में तो टाइम जाएगा, बहुत टाइम जाएगा, और स्क्रीनशॉट लेने में थोड़ा सा कम टाइम जाएगा, लेकिन उसमें भी तो टाइम ही जाएगा ना। तो इससे अच्छा है कि वीडियो को ही पॉज कर लो, एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, वो क्वेश्चन ख़त्म होता है तो वीडियो को फिर से प्ले करो, तो वीडियो थोड़ा आगे जाएगा, क्वेश्चन भी आएगा, फिर पॉज करो, फिर अटेम्प्ट करो। ऐसे करके तुम्हें, आ, अलग से स्क्रीनशॉट लेने के लिए टाइम भी नहीं निकालना पड़ेगा और लिखना तो नहीं पड़ेगा। तो ऐसे करके तुम टेस्ट दे सकते हो, राइट। या फिर चाहो तो वीडियो को डाउनलोड भी कर सकते हो, यूट्यूब में ऐसा ऑप्शन भी रहता है। जो भी हो, जैसे भी तुम्हें कंफर्टेबल लगे तुम वैसे अप्लाई करो, लेकिन मेन बात यही है कि तुम यहाँ पर दिए गए जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको अटेम्प्ट करो। फिर अगर तुम्हें ऐसा लगे कि बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे भी हैं जो तुम्हें नहीं आते हैं, तो वो बुक्स का हेल्प लो के, लेके सोल्व करो, गूगल में ढूंढो, एक बार तुम्हें आंसर मिल जाए और उन आंसर को पढ़ के समझ में भी आ जाए तो उनको सीखो, ठीक है, उनको अपने दिमाग में रखो, क्योंकि अल्टीमेटली एग्ज़ाम में जाके तुम्हें ये सब अटेम्प्ट करने हैं। और कोई भी क्वेश्चन उसके आंसर अगर तुम्हें ना मिले या फिर वो आंसर मिलने के बाद भी समझ में ना आए, तो उसके लिए मैं हमेशा हूँ। तुम लोग पे, आ, ये सब कमेंट्स बॉक्स में लिख के मुझे मेंशन करके बता सकते हो, मैं नेक्स्ट वीडियो में वो सब एक्सप्लेन कर दूंगा। This is Supriyo sir signing off.